केंद्र सरकार ने एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के मानकों की धनराशि में वृद्धि कर दी है। इससे अब आपदा की स्थिति में पहले की अपेक्षा ज्यादा क्षतिपूर्ति मिल सकेगी। इस संबंध में प्रदेश सरकार की ओर से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने भी कई बार केंद्र से राज्य की विशेष भौगोलिक स्थितियों और आपदा के मद्देनजर संशोधन का आग्रह किया था। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अब रिकवरी और पुनर्निर्माण के संबंध में बीते 14 अगस्त को विस्तार से नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इसके तहत विभिन्न कार्यों के लिए लागू मानकों को और व्यवहारिक बनाते हुए इनसे मिलने वाली धनराशि में वृद्धि की गई है। प्रदेश सरकार का कहना है कि केंद्र के इस फैसले से उत्तराखंड जैसे आपदा से प्रभावित राज्य को अत्यधिक लाभ होगा। साथ ही आपदा से क्षतिग्रस्त परिसंपत्तियों की मरम्मत में सुविधा होगी। साथ ही जन सामान्य की परेशानियों को दूर किया जाना संभव हो सकेगा। केंद्र की ओर से जो महत्वपूर्ण संशोधन किए गए हैं, उनमें मैदानी इलाकों में पक्के घरों के लिए पहले निर्धारित एक लाख हजार रुपए प्रति घर के स्थान पर अब 30 से 70 प्रतिशत क्षति होने की दशा में नब्बे हजार रुपए प्रति घर और 70 प्रतिशत से अधिक क्षति होने पर एक लाख अस्सी हजार रुपए प्रति घर मिलेगा। वहीं पहाड़ी क्षेत्रों में पूर्व में क्षति की स्थिति में एक लाख तीस हजार रुपये प्रति घर मिलता था। इसे अब 30 से 70 प्रतिशत क्षति होने की दशा में एक लाख रुपए और 70 प्रतिशत से अधिक क्षति की स्थिति में बढ़ाकर दो लाख रुपए प्रति घर कर दिया गया है। प्राथमिक स्कूलों के लिए अब 30 से 70 प्रतिशत की क्षति होने पर साढ़े सात लाख और 70 प्रतिशत से अधिक की क्षति पर 15 लाख रुपए अनुमन्य किया गया है। पूर्व में यह राशि दो लाख रुपए थी। माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों के नाम से पूर्व में मानक निर्धारित नहीं थे। अब इस नाम से तय मानक में 30 से 70 प्रतिशत क्षति की स्थिति में साढ़े बारह लाख पचास हजार और 70 प्रतिशत से अधिक की क्षति पर 25 लाख रुपए की राशि अनुमन्य की गई है। इसी तरह प्राथमिक और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों, पुलों, तटबंधों, सामुदायिक भवनों, सड़कों आदि को नुकसान की स्थिति में भी धनराशि की दरों में वृद्धि की गई है।